नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale। आज का जो हमारा चर्चा का विषय है वो है STRATEGIC PLANNING, और इस पूरी वीडियो में हम इसका मीनिंग डिस्कस करेंगे और क्या इसका प्रोसेस होता है वो डिस्कस करेंगे। मतलब STRATEGIC PLANNING PROCESS में क्या-क्या Steps होते हैं और कुछ ऐसे एग्जांपल्स के साथ डिस्कस करेंगे, मस्त एकदम समझ में आ जाएगा। तो लास्ट तक देखना आप इस वीडियो को ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओ। स्टार्ट करते हैं मीनिंग के साथ। मीनिंग से पहले कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। STRATEGIC PLANNING में क्या करती है कंपनी? कंपनी के कुछ सीनियर्स होते हैं जो स्ट्रैटेजीज बनाते हैं, जो टॉप लेवल के मैनेजर्स होते हैं, वो ऐसे टेबल पे बैठते हैं, जैसे आपको दिख रहा है ना, ऐसे टेबल पे बैठते हैं, बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन लेते हैं कि आ, क्या क्या चीज़ें थी और इन डॉक्यूमेंटेशन में क्या क्या होता है, डेटा होता है और सारे रिकॉर्ड्स होते हैं। और क्या यहाँ पे डिसाइड किया जाता है STRATEGIC PLANNING में। सबसे पहली चीज़ जो डिसाइड की जाती है वो कि what are we doing, कि हम कर क्या रहे हैं आखिर ऑर्गेनाइजेशन में। उसके बाद देखा जाता है कि अगर कोई न्यू लाइन लेके आनी है, क्या प्रोडक्ट लाइंस होती हैं ना, कि हम इस प्रोडक्ट में डील करते हैं या किसी और प्रोडक्ट में डील करते हैं, तो वो चीज़ डिसाइड करते हैं। आ, फिर डिसाइड कर लेते हैं कि type of products to be offer, कि जो हम मार्केट में प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहे हैं वो कितने तरीके के, कितने वेरिएंट के करने हैं। ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, ठीक है, ताकि ये टॉपिक पढ़ने से पहले कुछ पता चल जाए कि एक्चुअल में होता क्या है ये। उसके बाद इसमें डिसाइड करते हैं planned growth rate in sales, कि हमारी जो प्लान्ड ग्रोथ रेट थी वो कितनी थी और आने वाले टाइम में कितनी होनी चाहिए, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस कुछ होते हैं जिनको आंसर किया जाता है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो कंपनी के जो तीन मोस्ट वैल्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं ना, टाइम, ह्यूमन कैपिटल और मनी रिसोर्स, इन तीनों को डिसाइड किया जाता है कि कहाँ पे स्पेंड करना है, ठीक है। अगर इंग्लिश में बोले तो management determine where to spend time, human capital and money resource, ठीक है, कहाँ पे इनको स्पेंड करना है आने वाले सालों में। यही होता है STRATEGIC PLANNING। STRATEGIC PLANNING में यही डिसाइड किया जाता है, ठीक है। अभी कुछ डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, मस्त एकदम क्लियर हो जाएगा और लिखने के लिए भी हमारे पास कंटेंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, strategic planning helps in knowing what we are and where we want to go so that environmental threats and opportunities can be exploited given the strengths and weaknesses of the organization. तो यहाँ पे बोला यही गया है कि STRATEGIC PLANNING हमें ये जानने में मदद करती है कि हम कहाँ पे हैं और हमें कहाँ पे जाना है, ठीक है, हमारी एक्चुअल पोजीशन क्या है और इन फ्यूचर हम क्या देख रहे हैं, कैसी पोजीशन देख रहे हैं मार्केट में, ठीक है। और इसके अंतर्गत हम एनवायरमेंटल थ्रेट्स एंड अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। मतलब एनवायरनमेंट में जो भी थ्रेट्स हैं, जो भी हमारे खतरे हैं, उनको हम पहले से भांप सकते हैं कि हाँ भाई आने वाले सालों में अगर हमें ये करना है तो हमारे लिए ये खतरा हो सकता है, तो उसको पहले से देख सकते हैं और उससे बचा जा सकता है और अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब कर सकते हैं कि अगर हमें यहाँ पे जाना है। जैसे कि क्या होता है, आ, आपने मान लो कोई एक ट्रिप प्लान की, आपको पता है कि यहाँ से वहाँ तक जाना है हमें, ठीक है, वहाँ पे बीच में अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, अगर कोई यूट्यूबर है तो वहाँ पे वो व्लॉग बना सकता है, वहाँ पे फोटोग्राफी कर सकता है, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें कर सकता है, तो वो उसके लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और थ्रेट्स क्या क्या हो सकते हैं भाई, मौसम वगैरह देख के कि हाँ भाई इस मौसम में हम जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या खतरा आ सकता है, ये सारी चीज़ें हैं, तो इस वाली जगह पे नहीं जाएंगे। तो पहले से जो भी चीज़ डिसाइड करना होता है STRATEGIC PLANNING।
एक और डेफिनेशन लिखी हुई है, strategic planning is a thorough self examination regarding the goals and means of their accomplishment so that the enterprise is given both direction and cohesion. Cohesion को एकजुटता बोलते हैं, मतलब टुगेदरनेस। तो इसका मतलब ये है कि STRATEGIC PLANNING के अंतर्गत हम खुद की एग्जामिनेशन करते हैं कि हमारा बिजनेस कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, ठीक है। जो भी हमारे गोल्स हैं, जो भी हमारे, अ, उस गोल को अचीव करने के लिए जो जो रास्ते हैं उनको हम देखते हैं कि STRATEGIC PLANNING में हम क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने वाले हैं आने वाले सालों में या आने वाले एक साल में मान लो, ठीक है, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन है या जो एंटरप्राइज है उसको डायरेक्शन मिल सके और वो साथ मिलकर काम कर सके। ऑलराइट, एक और पढ़ लेते हैं, आ, इससे तो एकदम क्लियर हो जाएगा। STRATEGIC PLANNING may be defined as the process of determining the objectives of the organization and resources to be used to attain these objectives. जैसे कि हम पढ़ते हुए आ रहे हैं कि STRATEGIC PLANNING के अंदर क्या करती है ऑर्गेनाइजेशन, जो भी उसके ऑब्जेक्टिव्स है वो डिटरमाइन करती है और जो जो रिसोर्सेज वहाँ पे यूज़ होने वाले हैं, जो मैन मनी और ये टाइम वाला रिसोर्स था वो जो यूज़ होने वाला है स्टार्टिंग में जो बताया था। As also the policies to govern the acquisition, utilization and disposition of these resources. और जो रिसोर्सेज से रिलेटेड जितने भी डिसीजंस हैं वो लिए जाते हैं कि कहाँ पे लगाना है रिसोर्स, कितने अमाउंट में लगाना है, कैसे कैसे लगाना है, ठीक है। तो ये तो था STRATEGIC PLANNING, अभी तक कोई डाउट नहीं होगा, I know. तो अब आ जाते हैं क्या होता है STRATEGIC PLANNING PROCESS। ये कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। अगर आपके सिलेबस में है तो ये एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो वो स्टार्ट करते हैं, इसके कुछ Steps हैं, कुछ छः Steps हम डिस्कस करने वाले हैं। अब क्या होगा, आपकी बुक में अलग Steps दिए होंगे, मैं कुछ अलग Steps बता सकता हूँ, तो ऐसे कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, दिमाग से सोचना है, ठीक है। जो Steps मैं बता रहा हूँ वो भी सही हैं, जो आपकी बुक में दिए हुए हैं वो भी सही हैं। जो पहला स्टेप है वो है Define और review the organization value, vision and mission. अब यहाँ पे जो नई ऑर्गेनाइजेशन है वो Define करेंगे, अगर उनकी values पहले से Define नहीं है, उनके vision और mission Define नहीं है तो वो Define करेंगे। लेकिन जो जिनके पहले से Defined है तो वो रिव्यू करेंगे कि हमारा वैल्यू सही है कि नहीं है, vision सही है कि नहीं है और mission सही है कि नहीं है। एक तरह से उनको देखना कि वो सही है कि नहीं है, ठीक है। और अब आ जाओ भाई कि क्या होता है values और vision या mission. तो values क्या होती है? values होती है ऑपरेटिंग प्रिंसिपल्स, कि किसके अंतर्गत ऑर्गेनाइजेशन में जो काम हो रहा है वो होगा, ठीक है। उसके बाद आ जाता है vision एंड mission. ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है। vision का मतलब क्या होता है कि आप फ्यूचर में देख रहे हो, ठीक है, फार फ्यूचर देख रहे हो। आज से हमें मतलब हमारी कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, मेन एम जिसे कहते हो ना, वो क्या है। जैसे अमेज़न का जो मेन एम है वो कस्टमर सेंट्रिक कंपनी बनना है, वो उसका vision है, ठीक है। तो फ्यूचर में देख रहे हो आप।
बहुत दूर की सोचना जिसे कहते हैं। वही mission क्या होता है? mission होता है आप कैसे पहुंचोगे उस vision तक, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे इमेज में भी दिखा रहा है कि नाउ और नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होगा, उसके बाद स्टेप आपका क्या होगा, तब जाके आप कहीं vision तक पहुंचोगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये Define करना कि हमारी values क्या हैं, हमारे vision क्या है और हमारा mission क्या है, हमें जाना कहाँ पे है और हम कैसे जाएंगे वहाँ तक। सेकंड होता है transform the vision and mission into a series of key goals for your organization. अब mission और vision statement आपने बना लिए, ठीक है, आपने values डिसाइड कर ली कि किसके अंतर्गत हमारी कंपनी में काम होगा, लेकिन उन vision और mission स्टेटमेंट को आप ऐसे बना के वो तो नहीं हो जाओगे कि हाँ भाई हमें यहाँ पहुँचना है, कैसे पहुँचना है, क्या उसकी ऑब्जेक्टिव्स होंगे, क्या गोल्स होंगे जो हम अचीव कर सकते हैं, क्या हमारे छोटे-छोटे टास्क होंगे उसके अंदर, ठीक है, वो सारी चीज़ें डिसाइड करना। तो बेसिकली वही है कि जो भी आपका mission है, जो भी आपका vision है, उसको एक सीरीज ऑफ गोल्स में डिसाइड करना कि हम कुछ गोल्स लिख देंगे, हाँ भाई ये सारे गोल्स हैं, इनको अगर हम प्राप्त करते हैं तो हमारा mission कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे हमें गोल्स बनाना या ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करना। थर्ड है कंडक्ट एन एनवायरमेंटल scan. अब आपने vision डिसाइड कर लिया, mission डिसाइड कर लिया, values डिसाइड कर ली, आपने उनको लिख लिया कहीं पे कि हाँ भाई ये हमारे गोल्स रहेंगे या ऑब्जेक्टिव्स रहेंगे। उसके बाद आप भाई एनवायरनमेंट में जाओगे, कंपनी का जो भी इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होता है उसको जाके वहाँ पे scan करोगे कि क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे पास, क्या थ्रेट्स हैं, क्या स्ट्रेंथ्स हैं हमारी, क्या वीकनेसेस हैं, बेसिकली स्वॉट एनालिसिस करना, एनवायरमेंटल स्कैनिंग, ठीक है। उसके बाद एनवायरनमेंट देख लिया, उसके बाद क्या होगा, identify key issues, questions and choice to be addressed. अब आपको लगता है कि कोई स्ट्रेटेजिक इशू है, किसी पर्टिकुलर चीज़ पे हमें काम करना है, तो वो चीज़ देखना। कोई क्वेश्चंस है आपके दिमाग में कि जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था इमेज में कि कोई नया प्रोडक्ट लेके आना है, कोई नई प्रोडक्ट लाइन में जाना है, या कोई सेल्स टारगेट है हमारा, तो वो सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करना। अभी तक हम vision बना चुके हैं, mission बना चुके हैं, हम गोल्स ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर चुके हैं, एनवायरनमेंट में हमने देख लिया कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह हैं, क्या क्या थ्रेट्स हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि कुछ क्वेश्चंस तो नहीं है, कुछ ऐसे पर्टिकुलर चीज़ रह तो नहीं गई है जिसको हमें देखना चाहिए। उसके बाद हो जाता है finalize a written strategic plan that summarizes your decision. अब ये सारी चीज़ों को एक strategic plan में लिखना, ऐसा कुछ एक पेपर होता है, ठीक है, उस पर लिखना ताकि सब लोगों को वो पता चल पाए। उसके बाद लिखने के बाद ऐसा नहीं है कि हो गया आपका strategic planning, नहीं। उसके बाद build in procedures for monitoring and modifying strategies. उसके बाद स्ट्रैटेजीज के लिए क्या करना, उनको keep monitoring, you should keep monitoring your strategies, ठीक है, ये कहा जाता है, क्योंकि एक बार आप प्लान बना के बैठ नहीं सकते उस प्लान के लिए, उसके बाद उसको मॉनिटर करने के लिए और उसको मॉडिफाई करने के लिए स्ट्रैटेजीज बनाना।
ठीक है, बेसिकली उसको रिव्यू करना टाइम टू टाइम कि वो स्ट्रैटेजी, जो भी आपका स्ट्रैटेजिक प्लान है वो सही है कि नहीं है। ठीक है, तो यही था इस वीडियो में। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है इस टॉपिक में तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, और कोई क्वेश्चन है, कोई आपको लगता है कि कुछ इसमें और, अम, मतलब टॉपिक्स, सब टॉपिक्स हो सकते हैं, उस पर आप वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तो लाइक तो हो गई होगी अब तक वीडियो, अगर नहीं हुई तो प्लीज़ जाके लाइक कर देना, और सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.